सिया राम भाई लोग, तो क्या हाल चाल है यार आप लोग के। तो भाई लोग देखो, तुम्हारे भाई बात करने वाला है adipurush के VFX और CGI को लेकर, क्योंकि भाई लोग देखो adipurush हमारे तन मन से जुड़ी हुई है। क्योंकि भाई लोग देखो इसका टीजर आया, लोगों ने ट्रोल किया, हाँ भले कितना भी ट्रोल कर लो यार, पर फिर भी इस मूवी की हाइप कम नहीं होगी। सबसे पहले बात की जाए यार हमारी रामायण की, तो भाई लोग रामायण पर बेस्ट होने के बाद इसका कॉन्सेप्ट अगर कितना भी ये VFX में कितना भी कितनी भी कमी हो तो भाई लोग फिर भी लोग यार थिएटर में टूट पड़ेंगे और ये मूवी पैसा कमाएगी। ये मूवी बहुत पैसा कमाएगी, पैसे के बारे में बात है ही नहीं। बात करेंगे देखो गाइस, ये ऐसा भी मतलब इसका टीजर में जिस तरीके की VFX दिखाए गए थे वैसे भी रिलीज़ कर देते ना, फिर भी ये सात आठ सौ करोड़ ईजिली बॉक्स ऑफिस पे कमा लेती थी। पर फिर भी यार उन लोगों ने, मेकर्स ने इस मूवी को पोस्टपोन किया, उसके VFX और CGI पे और ज़्यादा पैसे खर्च किए सौ करोड़, और उसके बाद इस पर ज़ोरों शोरों से काम चालू है। तो भाई लोग देखो om Rout सर का एक ही बोलना है इस पर, क्योंकि भाई लोग देखो हम पैसा कमाने का हेतु है नहीं हमारा, हम इस मूवी को जिस तरीके से लोग इस मूवी को देखना चाहते हैं उसी तरीके से ये लोग मेकर्स हमको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, पर फिर भी लोग थोड़ा बहुत तो ट्रोल करेंगे। अगर गाइज इसके VFX और CGI मतलब एकदम कड़क लेवल के निकल के आते हैं ना, मैं बता रहा हूँ आपको जितनी हाइप आर आर मूवी को मिली है ना उससे दुगनी, इससे दुगनी से तिगनी मैं बता रहा हूँ, इससे ज़्यादा ये हाइप क्रिएट करेगी। और भाई लोग मैं बता रहा हूँ कहते अलग लेवल पे मचाएगी और पैसा तो आप भी कमा लेगी यार, क्योंकि ऐसे भी रिलीज़ कर देना उनको ये VFX के साथ भी सात आठ सौ करोड़ ईजिली ये बॉक्स ऑफिस पे कलेक्शन करेगी। जिन्हें लगता है ना कि ये फ्लॉप होगी, साले तुम पागल हो, क्योंकि ये मूवी फ्लॉप होने के लिए नहीं, रिकॉर्ड बनाने के लिए बनी है। और बात करें VFX और CGI की, तो भाई साहब इस पर ज़ोरों शोरों से काम चालू है, जो कि मतलब आने वाले सोलह जुलाई को जो आएगी या फिर नहीं आएगी, मुझे तो लगता है आ जाएगी, क्योंकि गाइस पोस्टपोन किया, अभी कोई उन्होंने रिलीज डेट बताई नहीं है, सोलह जुलाई ही रखी है। तो भाई लोग देखने वाली बात होगी आने वाले समय में क्या होता है। तो यार यही थी कुछ update, क्योंकि VFX और CGI पे तो ज़ोरों शोरों से काम चालू है। तो बस इस वीडियो में इतना ही। नए आए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब कर देना, सपोर्ट करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।